आशीर्वाद दे दो। हाओ बिटिया खुशी रहो, जुग जुग जियो, झंग डोकरा हो, भगवान की खूब कृपा बनी रहे, सदा बब्बाजू से जुड़ी रहो।
गुरुदेव, ये रवीश हैं, ये कह रहे हैं मैं आपके संकल्प में आपका साथ देना चाहता हूँ।
हाँ,
cancer hospital के विषय में विस्तार से बताएँ।
cancer hospital दुआ और दवा दोनों की व्यवस्था है। अब बागेश्वर धाम एक ऐसो तीर्थ है जहाँ रहस्यमयी दुनिया तो है ही है जहाँ, लेकिन नित्य प्रतिदिन यहाँ से समाज सेवा के संकल्प आज 3 से 4 साल हो गए, नित्य भंडारा अन्नपूर्णा चल रहा। हर वर्ष गरीब बेटियों का विवाह है। 8 मार्च 2024 को पुनः एक सौ इक्यावन बेटियों का विवाह करने का हमने संकल्प लिया है। इस बार हमने विचार किया है कि सभी बेटियन को एक एक मोटरसाइकिल दें। अब भगवान ने अगर हमारी जेब में कुछ व्यवस्था की, हमें कुछ तुलसी पत्र मिलेगा समाज से, उसी से हम बिटियन को एक एक मोटरसाइकिल देंगे। ऐसे ही कथा तो हम कर ही रहे थे, पर लोग हमारा मजा लेकर के हमको छोड़ देते थे, देते हुए थे कुछ नहीं थे, कथा करवा लेते थे और 7 दिन तक जगना और होता था, अपेक्षा भी नहीं रहती थी। लेकिन हमने सोचा ऐसे तो अमीर अमीर लोग, बड़े बड़े लोग कथा का फायदा ले लेते हैं, भीड़ जुड़वा लेते हैं, अपना नाम प्रचार कर लेते हैं। अब हमने विचार किया कि कथा भी करेंगे, दक्षिणा भी लेंगे, उससे जो भी दक्षिणा जुड़ती जाएगी cancer hospital का निर्माण करवाएँगे 2029 तक, जिससे समाज सेवा भी होगी। कुछ लोग हमारा सहयोग कर देंगे तुलसी पत्र से, उसी से जो है हमारे बुंदेलखंड में आने वाले लोगों को दुआ और दवा दोनों मिलने लगेगी। यही हमारा भाव है, निज कोई भाव नहीं।
गुरुदेव, एक यूजर का सवाल ये है कि दादा गुरु के साथ की यादें कुछ बताएँ गुरुदेव, हम लोग जानने के लिए लालायित।
हम्म। दादा गुरु जी के साथ तो बहुत ही अनूठी यादें हैं। नितिन केवट जी, आपने कहा कि बातें बहुत अच्छी लगती, न्यूज वालों पर गुस्सा आती, काऊ पे गुस्सा मत करो, किसी पे मत करो, क्या करना, बोलने दो ना। देखो जब सामने आते हैं तो सब सीताराम हो जाता है, बाकी बोलने दिया करो। राहुल शाह जी, हनुमान चालीसा की सिद्धि बड़ी सरल है, सुनो। 40 दिन तक एक सौ आठ आठ पाठ प्रतिदिन करना चाहिए, जमीन में लेटना चाहिए, अपने हाथ से भोजन पाना चाहिए, नाखून बाल को ना काटें, और प्रतिदिन दस हनुमान चालीसा का हवन भी करें। जो सतबार पाठ कर कोई, छूटह बंदी महासुख होई, जो यह पढ़े हनुमान चालीसा हो ही सिद्धि। निश्चित है चालीस दिन के अंतर्गत आपको सिद्धि प्राप्त होगी हनुमान चालीसा की। और अगर आप परिपक्व ब्रह्मचर्य का पालन करते हुए मनसा वाचा कर्म इंद्रिया, मन से वचन से कर्म से, जमीन पर लेटकर अपने हाथों से भोजन बनाकर राम नाम का जप करते हुए सुबह में और रात में जाप पाठ और हवन करके अगर आप शयन करेंगे तो 40 दिन के अंदर ब्राह्मण रूप में अथवा वानराकृति में अथवा किम पुरुष रूप में अथवा फिर स्वप्न में आपको श्री हनुमान जी महाराज की सिद्धि का अनुभव प्राप्त होगा। परंतु बड़ी सावधानी पूर्वक करें और एक बार किसी गुरु मुख से आज्ञा जरूर ले लें। ये तो केवल हमने आपको विधान बतलाया है।